यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian RV और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंट्री में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाना है बेस्ट बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस्ट शूटिंग में सिर्फ दो साल का फ़क्त 1938 में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था च्योंकि वो आर्मी में था तो एक एक्सिडेंट हो गया उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनिट फट गए और वो हाथ चला गए जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्ब उसके बस दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिन्दगी रोता रहे और कहीं जा करके छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ करके रखे तो उसने फोकस किया उसके नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसके जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आड़ एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसको हॉस्पिटल में इलाज चला साथ के ले और सही एक महीने बाद और भी ट्रेलिंग शुरू करती ही साथ के ट्रेंडिंग के एक साल बाद मतलब के 19.39 में वो वापिस आया नाश्रल चैंपियनशिप्ट हो रही थी महीं पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोल शूटर्स थे बाहाँ पे उन्होंने जहा करके उसको कंग्राचुलेट किया भागी यार देखो ये होता है जस्बाप ये होती है स्पोर्च्मेंग स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहाँ पर आयो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहाँ पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया तुम्हार साथ कॉंपीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ प्यार हो जओ और कमपटिशन हूआ बाकी सब भाइब चितने भी लोग थे वो कंपीट कर रहे थे अपने पिको बाकी सबटने उल्ले हैंड से ते आया है एड कैरली चीट कया लेकिन वो यहां नहीं रुप गाए उसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं पूरी दुनिया का बेक्श शुटिंग है बनाना है उसने पना सारा फोकुस उठा कर गए डाला नाइटीन फॉर्टी पे जब उलम्पिक्स होने वाले थे लेकिन नाइटीन फॉर्टी के उलम्पिक्स कैंसे जो होगा है वोल्ड वार की पेसे लेकिन उसने अपना सारा फोकुस उठा कर गए गार डाल दिया 1944 में जो Olympics होने वाले थे उसके उपर 1944 में जो Olympics होने वाले थे वो भी कैंसे दोगे World War की विगसिक फिर से क्यांसे उसने इमना सारा फोकुस उठाकर के डालदिया 1948 की Olympics 1938 में उसकी एज थी 28 साल 1948 में उसकी एज हो चुकी थी 38 एर्स और जो यंगर जो प्लेयर्स आते हैं निकल करके उचसे कॉंपीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिद मुश्किल नाम का ये वर्ड थाई दी उसकी दिश्टरी वो गया पूरे वर्ड के बेस्ट सुटर्स आए होई था जो अपने बेस्ट आट चे कॉंपीट कर रहे था और ही अपने ओल्ली कर रहा था और कॉंझी था लेकिन वो तब भी नहीं को लिए नाइटिन फंटी तूर्स ऑलम्पिक्स दुबारा क्उंपीट थिया उसके और इस बार गोल्ड मेडल कौन जी था गैर लीड चार साल बाद दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया ओलम्पिक्स की इस पर्टिक्लर कॉम्पिटिशन में उससे पहले किसी भी एट्डीट ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीपे अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी पहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नबी लिस्ट है उसी तरफ विनर के पास चले जाओ उसके पास में हजार वज़े होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा कि मैं इस वज़े होगी झाल और वो करता है झाल झाल